यह वीडियो किसी भी तरह विग्यापन प्रेडित नहीं है इस वीडियो के माध्यम से आप द्वारा लिएगे किसी भी निड़े के लिए सौधा घजे मेदार नहीं होगा अपने पैसों का निवेश स्वाविवेक से करें नमस्कार साथियों स्वागत आप सभी का सौधा घर के आज के इस नई वीडियो में साथियों दोबारा सौधा घर का कैमरा पूने साउत में आ चुका है और आज हम आपको वहाँ दिखाने वाले हैं जहां पे हमने पिछले वीडियो में खतम किया है तो आपको बहुत सारी न वायज है इन सबका डीटेल वर्ग प्रोग्रस देखेंगे रोड कंडीशन भी देखेंगे आखिर क्या हल चल है फ्यूचर में क्या हो सकता है और अभी क्या चल रहा है यह सारी चीज़े देखेंगे इस वीडियो में तो अब यहां से आगे बढ़ेंगे तुवर्ड्स एन आईबियम रोट की तरफ और आपको यहां पे जितने भी प्रोजेक्ट हैं उसको दिखाते चलेंगे वीडियो को आप लोग आखरी तक देखें क्योंकि आपको तमाम इंफॉर्मेशन ड्रोन व्यू के साथ भी हम लोग दिखाने वाले हैं और जैसा कि हमने कुछ वीडियो में लाइफ करने की कोशिस की थी तो जितनी भी चीज़ें छूट गई हैं वो सब इस वीडियो में हम लोग कबर करने वाले हैं यहाँ पे हम लोग कोरियंथियन का मेन एंटरेंस क्रॉस करते हुए आगे राइट साइड में जो आपको दिख रहा है यह है मार्वेल आईसोला का प्रोजेक्ट जिसका लास्ट टावर अभी भी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है इसे भी हमने एक वीडियो में आ अंदरी चौक तक लेकिन अभी हम लोग यहाँ से राइट टर्न लेंगे एनाईवियम रोट पे और आपको आगे चल कर दिखाएंगे कि आखिर इस रोट पे क्या हल चल है क्या नए प्रोजेक्ट बन चुके हैं और किनका काम अभी चालू है जैसे ही हम लोग एनाईवियम रोट पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अगर आप देखें तो राइट साइड में एक रास्ता जा रहा है जो आगे जाके वाई सेक्शन हो जाता है उसमें से एक सीरा जो है जाके जोड़ना है आपका दोराब जी मॉल के रोट पे पर यह र आईवियम के लिए जा रहे हैं या फिर आप यह समझे दोराब जी मॉल होते हुए आगे की तरफ निकलते हैं उनके लिए काफी सहुर्यत हो जाएगी अभी तो कोविट की सिचुएशन है तो चीजें काफी आसान है ट्रेफिक के मामले में लेकिन आने वाले समय में इससे लोगों को काफी फाइदा जबू होने वाला है और अभी अगर आप देखें राइट साइड में आप जो है मार्वेल सैंग्रिया का प्रोजेक्ट देख सकते हैं एक तरीके से काफी प्रिमियम प्रोजेक्ट है लेकिन कुछ कारणों बस जो मार्वेल के स्टिती हुई वो स लेंगे राइट टन जिसे इंटर्नल रोड के नाम से जाना जाता है और आगे चलके टी पॉइंट से लेफट टन लेंगे टुवर्ड्स दोराब जी बाल की तरफ अभी टी जंक्शन पे जो आप प्रोजेक्ट देख पा रहे हैं यह है दोराब जी का पैरडाइस प्रोजेक्ट यह भी अपने आप में काफी अच्छा प्रोजेक्ट है अब यहां से हम लोग लेफट टन लेंगे और चढ़ान पे आगे बढ़ेंगे जैसे हम चढ़ान पे चढ़ते हैं राइड साइड में आप देख सकते हैं वी टी पी गुरूप का अर्बन स्पेस प्रोजेक्ट और अब हम लोग पहुँच चुके हैं दोराप जी मॉल के पास में आइनॉक्स वगएर आप देखी रहे हैं चलिए आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं यहां का पूरा ग्रोजेक्ट अभी आप सामनी जिस रोट को देख पा रहे हैं इसे विब्ग्योर स्कूल रोट के नाम से जाना जाता है क्योंकि यहां पे काफी फेमेस विब्ग्योर हाई स्कूल भी मौचूद है जो कि आप देखी पा रहे हैं अभी और इस रोट के अगर दोनों तरफ का नजारा देखें जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आपको विब्टी की सेलिस्टा का प्रोजेक्ट मिल जाता है जो कि अंटर कंस्ट्रक्शन में है और यह तुझे थोड़ा डिले भी हुआ है और आप आगे बढ़ें तो यहाँ पर आगर आप देखें तो रहेजा के तमाम कंस्ट्रक्शन मौजूर हैं जिसमें से की मेजरली आपको रहेजा विस्टा का सेग्मेंट फेज वन आपको देख रहा भी लेब साइड में इसके आगे भी रहेजा है और राइब साइड में रहेजा विस्टा प्रिमियर है उसके कई टावर हैं और यह पूरी तरीके से रेडी हो चुका है और इसमें इन्होंने एक नया सेग्मेंट भी लाँच किया है उस सेग्मेंट का नाम है रहेजा विजर तो एक बार पहले आप इसे देख लीजिए और फिर जंक्शन के आग पढ़ा था आगे क्या डेवलप्मेंट हुआ है इसकी पूरी डीटेल आपके सामें हम रखेंगे अब ही आप जो प्रोजेक्ट देख पा रहे हैं इसे वोईज तू दे स्टार्स के नाम से जाना जाता है आप मेंसे काफी लोग इस प्रोजेक्ट के बारे में सुने भी हों में 2015 में इस प्रोजेक्ट को एक्रोपॉलिस डेवलपर्स ने लॉंच किया था और 2019 आते आते ये प्रोजेक्ट पूरी तरीके से खंशा गया यह आप देखें तो यह पूरा प्रोजेक्ट दो एकर से ज्यादा के अरिया में फैला हुआ है पांच टावर्स हैं यहां पे 400 इसके आसपास यहां पे फ्लैट्स अपलेवल हैं जिसमें 3 & 4 BHK हैं और इसके साइज की बात करें तो 2600 स्क्वार फिट का जो है आपका 3 BHK मिल जाता है और वही 4 BHK में देखें तो 3900 प्लस का स्क्वार फिट है 4 BHK में और अगर आप देखें तो जो इसकी फिनेंसिल इसके साइज 2019 में उसके बाद ये प्रोजेक्ट काफी बिले हो गया लगव एक सो असी करोड का जो डेप वो ऐसे से बैंक और टाटा केपितल से लिया गया था तो अब जाकि इसमें ट्रिवेका ने एंट्री मारी है जिसमें इगोंने कंपनी का 51% सेर एक्वायर कर लिया है और अब ये आसा किया जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में इस प्रोजेक्ट को बनाते प्यार कर दिया जाएगा ट्रिवेका का कहना है कि 2023 तक इस पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर देंगे और ट्रिवेका का ये कोई पहला प्रोजेक्ट नहीं है एक साल के अंदर इन्होंने बैंगलोर में भी सेम मॉडल के प्रोजेक उठाए हुए हैं और अगर थोड़ पीछे जाए हम लोग तो कोलकाता में भी इन्होंने 2015 में यूनी मार्ग पेटर्णिया के नाम के प्रोजेक्ट को एक्क्वाइर किया जो की एक तरीके से रुखसा गया था 2016 मेंनों में एक्क्वाइर किया और महत चार महिनों में ही उस पूरे प्रॉपर्टी को इन्होंने बेच के खतम कर दिया और उसका नाम दिया ट्रंक टावर खोलकाता तो आसा करते हैं कि उसी लिगेशी के साथ ये प्रोजेक्ट भी बढ़के तयार होगा क्योंकि जितने भी इन्वेस्टर यहां पर इन्वेस्ट कर चुके हैं उनके लिए अच्छा रहेगा और जो नई कंपनी आ रही है इससे जो है फिनेंशल कंपनियों को भी कॉन्फिज इस प्रोजेक्ट के डाइगोनले अपोजेट अगर आप देखें तो एलेना लिविंग करके प्रोजेक्ट है उसे भी आप देख सकते हैं और इस तरह के वीडियो को बनाये जाने के पीछे एक ही मकस्त है सौधा घरका कि आपको लोकेशन का एक ओवराल व्यू दिया जाए किस तरीके से प्रोजेक्ट वहाँ पे चल रहे हैं और आने वाले समय में क्या-क्या डेवलेप्मेंट हो सकता है यह सारी जानकारी हम कोशिस करते हैं कि हर एक वीडियो में समराइज कर दें जो भी लोकेशन के उपर आ रही रहता है यहां पर इंफॉर्मेशन जुटाते जुटाते हमें काफी टाइम लग गया और अब साम हो चुकी है तो इस रोट पर जिसके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं इसका नाम है संकर राव मदुकर घुलेपाटिल रोट इस पर हम लोग फीरा आके चल के देखेंगे आकर यह आपको दिखाया हुआ है कि जो कॉंक्रीट रोट बना था वाई सेक्शन में तो यह आखिर वहां पर जोड़ रहा है या नहीं एक बार आप लोग यह पूरा वर्ट प्रोग्रेस देख लिजिए तो अगर आप देखें तो यहाँ पर रास्ता पूरी तरीके से कच्चा हो जाता है और आगे जाने के बाद फिर इस रास्ते से आप उस कॉंक्रीट रोट तक नहीं पहुंच सकते हैं तो जैसा कि आप लोग अपरी ड्रोन में भी देख सकते हैं जो कि हमने दिन में रिकॉर्ड किया था लगबख 100-500 मीटर का पैच है जो कि अभी पेंडिंग है तो साथियों आसा करते हैं आप सदी को सौधा घर का या प्रयास जिसमें आप लोकेशन के डिवलप्मेंट के साथ साथ प्रोजेक डिवलप्मेंट रोड डिवलप्मेंट देख पाते हैं आप सदी को पसंद आया होगा आप अपनी प्रत्विया हमें कमेंट में लिखके ब